अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to our channel Kashmir crochet world. Subscribe to my channel and press the bell icon to remain updated. आज मैं आपके सामने एक सिंपल पैटर्न का फ्लावर बनाऊंगी, जिसके लिए हमें first of all magic ring बनाना है। मैजिक रिंग आप देख सकते हो मैं कैसे यहाँ पे बना रही हूँ। जैसे नॉट बनाना है, लेकिन हम नॉट को टाइट करते हैं, इसको लूज़ ही रखना है। तो ये जो हमारा ये बन गया है, ये लूप बन गया हमारा। इसमें हम वन चेन देंगे एंड पूरे सर्कल में मैं यहाँ पे सिंगल क्रोशी दूंगी, टेन सिंगल क्रोशी मैजिक रिंग में। एंड ये जो हमारा होता है, ये जो हमने यॉर्न रखा होता है, इससे हम टाइट कर सकते हैं, टाइट भी एंड लूज़ भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं मेरा ये फ्लावर का ये बन गया। इसके बाद मैं स्लिप स्टिच दूंगी लास्ट वाले में। फ्लावर की बेस जो है वो बन गई। इसके बाद मैं थ्री चेन्स दूंगी। हम ये पैटर्न हम triple crochet कर रहे हैं, triple crochet से हम ये फ्लावर बना रहे हैं। इसके बाद मैं टू बार यॉर्न को हुक के ऊपर से लूँगी एंड सेम उसी में डालूँगी जहाँ से हमने थ्री चेन्स दी। इसके बाद फिर से मैं triple crochet दो बार एक ही चेन में दूंगी। आप देखें दो ही एक में, एंड फिर थर्ड चेन में one triple crochet and one slip stitch. आप देख सकते हो यहाँ हमारा पैट बन गया है यहाँ पे। इसके बाद सेम आपको यही करना है। टोटल हमारे फाइव पेटल्स बन जाते हैं। इसके बाद सेम आपको यही करना है, triple crochet इसी सेम स्टिच में डालनी है जहाँ से आपने थ्री चेन्स दी। सेकंड स्टिच में आपको दो बार triple crochet डालनी है।
इसके बाद one triple crochet, one slip stitch. So ये बन गया। अब मैं आपको पूरा दिखाऊंगी यहाँ तक, लास्ट तक। तो ये मेरा लास्ट तक बन गया। अब लास्ट में आपको टोटल वन चेन रहेगी, जिसमें आपको क्या करना है, पहले हमें थ्री चेन्स देनी है। थ्री चेन्स के बाद हमें इसी में डालना है, जैसे कि आपने पहले प्रोसेस किया वैसे ही इस टाइम भी करना है। एंड जो दूसरी चेन है उसमें आपको टू triple crochet देनी है। एंड लास्ट वाला जो है, लास्ट वाला जिसमें आपने फर्स्ट वाली चेन बनाई उसी में आपको लास्ट वाला डालना है, जहाँ से हम लोगों ने स्टार्ट किया। तो वहाँ पे भी आप triple crochet and one slip stitch डालेंगे। आप देख सकते हो ये मेरा फ्लावर बन गया। मैंने यार्न भी हाइड कर लिया, सब कुछ हाइड कर लिया, तो ये मेरा यहाँ फ्लावर बन गया। अब इसके बाद आप इस को डबल स्टिच में भी, डबल क्रोशी स्टिच में भी आप इसको बना सकते हो। मैं आपको वो वाला पैटर्न भी दिखाऊंगी। यहाँ पे भी आपको ऐसी ही मैजिक रिंग बनाना है। यहाँ पे मैं टोटल एलेवन चेन्स दे रही हूँ। एलेवन चेन्स इसलिए दे रही हूँ, यहाँ पे मैं एलेवन पेटल्स का फ्लावर बना रही हूँ, सॉरी सिक्स पेटल्स का फ्लावर बना रही हूँ यहाँ पे मैं। एंड वहाँ पे मैंने फाइव पेटल्स का। ये आप तक है, आप आपको अगर सेवन पेटल्स वाला फ्लावर बनाना होगा, अगर आपको सिक्स वाला, सेवन वाला, एट वाला, आपको बस चेन एक्स्ट्रा डालनी है और कुछ करना नहीं है। सो ये भी यहाँ पे भी मैंने, अब यहाँ पे क्या करना है, वहाँ पे मैं ट्रिपल चेन दे रही थी, थ्री चेन्स, यहाँ पे मुझे टू चेन्स देनी है। इनकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दूंगी, डबल क्रोशी, triple crochet, आप वो भी देख लीजिएगा कैसे ये स्टिच करनी होती हैं, क्या होती है।
सेम पैटर्न इसको भी करना है, लेकिन अब चेन दो ही देनी है एंड एक ही टाइम यॉन को हुक के ऊपर से लेना है। सो, यहाँ पे ये बन गया हमारा दूसरा फ्लावर भी। आप देख सकते हो इनमें डिफरेंस, ये सिक्स पेटल वाला है एंड वो फाइव पेटल वाला है। बहुत इजी है, घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं नेक्स्ट मैं आपके लिए क्या बनाऊं। Thanks for watching.